सो हेलो मेरे भाई लोग, welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. भाई जब इस चैप्टर का स्पॉइलर आया था, मैंने बहुत सारी चीजों को उसमें पॉइंट आउट किया था, बट जब ये चैप्टर आया भाई क्या मालूम पड़ता है बहुत सारी स्पॉइलर गलत है। खैर जो कुछ भी हो, ये चैप्टर बवाल था, तो चलो रिव्यू मारते हैं। ये चैप्टर फोकस था पांच जगहों पे, अगर हम कवर पेज को भी जोड़े तो। कवर पेज फोकस कर रहा था तीन कैरेक्टर्स के ऊपर, जज, राइजू एंड इचिजी, जहां पे ये तीनों आगे की ओर देख रहे थे। इसके अलावा चैप्टर चार जगहों पे फोकस था। पहला flower capital, second Onigashima skull के ऊपर, थर्ड मैरिजवा के कासल पेंजिया पे, एंड द फोर्थ समुंदर पे, जहां पर नेवी का पूरा फ्लीट आ रहा है। तो पहले अगर मैं बात करूं फ्लावर कैपिटल की, तो मुझे मालूम है तुम्हें इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं है इसके बारे में जानने में, बिकॉज सभी को फाइट देखना है। पर हाँ, यहाँ एक चीज मालूम पड़ता है, फ्लावर कैपिटल में जो फेस्टिवल चल रहा था वो अपने एंड पे है, लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि हम सब जानते हैं ओडा इस चीज को कितना लंबा खींच सकते हैं। रही बात दूसरे जगह ओनिगाशिमा स्कल के ऊपर, जहां पे फाइट चल रहा है काइडो वर्सेस लूफी का, ये फाइट मैं बहुत ज्यादा एंजॉय किया। मैं इसके एनिमे के एपिसोड आने का वेट कर रहा हूं, क्योंकि बहुत मजा आएगा उसे देखने में। यहाँ काइडो अपना ड्रंकन मास्टर वाला फॉर्म दिखाता है और ये भी देखने में बहुत मजा आता है। प्लस एक और चीज मैं कहना चाहूंगा, लूफी के बाद काइडो ने अपने सबसे ज्यादा फॉर्म दिखाए हैं इस सीरीज में। नॉर्मल वाला फॉर्म, ड्रैगन वाला फॉर्म, हाइब्रिड वाला फॉर्म और अब ये पियक्कड़ वाला फॉर्म। और अभी तो इसका डेविल फ्रूट अवेकनिंग देखना बाकी है। खैर, ड्रंकन काइडो का ही एक अटैक जिसका नाम है सुरॉन हाके, उसी के ऊपर इस चैप्टर का टाइटल पड़ा है। प्लस एक और चीज हमें मालूम पड़ता है, काइडो अब जाके सीरियस हुआ है। तो तुम समझ रहे हो ना, इतने टाइम से यार वो लूफी को तो मजे मजे में ही धो रहा था। मेरा फेवरेट पार्ट था इस फाइट का, जब काइडो और लूफी दोनों आपस में हेडबट करते हैं, वो भी कॉन्करर हाकी क्लैश के साथ, जिसमें काइडो लूफी को दूर फेंक देता है। प्लस लूफी का कहना, हिज हाकी गेटिंग स्ट्रॉन्गर, मुझे कोई हैरानी नहीं है, आखिर वो एक योंको है। अब ये सारी चीजें तो कुछ भी नहीं, क्योंकि इसके बाद जो ओडा ने किया है ना, सिर्फ कंफ्यूज ही किया है, ऊपर एक चीज रिवील किया है, वो मैं बताऊंगा लास्ट में। पेंजिया कासल के अंदर जो ये पांच बुड्ढे हैं, इन्हें लगता है अभी तक निको रॉबिन कैप्चर हो चुकी होगी। साथ में ये ये भी कहते हैं इन्होंने नहीं सोचा था काइडो और बिग मॉम को इतनी देर लगेगी। खैर, समुंदर में नेवी की फ्लीट वानो की ओर जा रही है, जहां एक ऑफिसर एक चीज गौर करता है, ठीक उसके पीछे एक जायंट शैडो आ रही है। ये शैडो और कोई नहीं, जुनेसा है। अब जुनेसा वानो में क्यों आ रही है, मैंने इस पे अलग से वीडियो बना रखा है, वो मेरा थ्योरी है, वो तुम लोग जाकर के देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लस मैं कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा। खैर, हम दोबारा से टॉपिक पे आते हैं। गोरोसे का फाइनल कॉन्वर्सेशन दिखाया जाता है, जहां ये कन्वर्सेशन बहुत ज्यादा सवालों को जन्म देता है और एक चीज को रिवील भी करके जाता है। पहले सवालों की बात करते हैं, वो यहाँ एक डेविल फ्रूट की बात करते हैं जो सेंचुरी से अवेकन नहीं हुई है। और यार सबसे बड़ा झटका तो तब लगता है जब उनमें से एक कहता है that fruit is only a legend now even for us. अब क्या ये डेविल फ्रूट लूफी का है? यार मुझे नहीं मालूम, क्योंकि यहाँ काफी ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होता है, क्योंकि यार ये डेविल फ्रूट उसका हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर उसका नाम मेंशन नहीं किया है। एक और चीज है जो लाइन बहुत सारे चीजों को रिवील करके जाती है, जब इनमें से एक बुढ़ा कहता है then why the world government bother to give that one specific devil fruit another name. ये लाइन एक राज को रिवील करके जाती है। मैं जब ये वीडियो बना रहा हूं तब मैं ऑफिशियल चैप्टर को रीड करते हुए बना रहा हूं, तो यहां पर भी साफ-साफ मालूम पड़ रहा है भाई ये बूढ़े आज से 800 साल पहले जिंदा नहीं थे, क्योंकि अगर ये लोग उस टाइम से जिंदा होते तो इनको इन सब के बारे में ज्यादा नॉलेज रहता, ये लोग वर्ल्ड गवर्नमेंट की ओर इशारा नहीं करते। यहाँ पर एक बात तो साफ-साफ मालूम पड़ जाता है, ये वर्ल्ड गवर्नमेंट के जो बुढ़े हैं ये लोग रिप्लेस होते रहते हैं एक टाइम के बाद। अगर मैं बात करूं इस डेविल फ्रूट को लेके, अगर ये लूफी का डेविल फ्रूट है तो बहुत तगड़ा हाथ मारा है शैंक्स ने, और अगर वो लूफी का डेविल फ्रूट नहीं है तो पक्का ब्लैक बियर्ड उसी को लेने की बात कर रहा था चैप्टर नंबर 956 में। भाई वो बंदा किसी चीज को लेने की बात कर रहा था। खैर जो भी हो, चैप्टर बहुत मस्त था। 10 में से मैं इसे 9.5 दूंगा। ये था मेरा चैप्टर का रिव्यू। अगर तुमको पसंद आया तो वीडियो को लाइक मारना मत भूलना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。